गाडिया जब नहीं होती है तो एकदम साफ सुत्री और चमतदार दिखाई देती है लेकिन जैसे जैसे यह पुरानी होती जाती है या अधिक इस्तमाल में लाई जाती है तो उसमें विबिन प्रकार की घंदिगी जमने लगती है ऐसे में कार मालिक को से साफ करने के लिए गाड़ी धोने वाली दुकान पर ले जाना पड़ता है यदि गाड़ी धोने वाले अपना बिजनिस हाइवे पर खोल ले तो लोगों को दूर नहीं जाना पड़ेगा और वो हाइवे पर ही अपनी कार को वाश करने के लिए दे दे इस प्रकार अन्य जगहों की तुलना में हाइवे पर कार वाशिंग बिजनेस सबसे ज़्यादा चलता है चलिए जानते हैं कि कैसे आप हाइवे पर गाड़ियां धोने का व्यापार शुरू कर सकते हैं जिससे आप कर सकते हैं हर महीने अच्छे खासी कमा है बिजनेस चाहे कार वाशिंग का हो या किसी भी चीज का हो एक सफल बिजनेस के लिए उसकी योजना बनाना बहुत ज़रूरी है अगर आपने बिना प्लैनिंग के काम शुरू किया तो आपका कारे ठीक प्रकार से नहीं हो पाता है जिसके चलते आपका समय और धन दोनों का घाटा होने का खत्रा रहता है उसी प्रकार कार वाशिंग के बिजनेस में भी आपको एक अच्छी सी योजना ये प्लैनिंग बना लेनी चाहिए जिससे आप ये तैय कर सकें कि आपके बिजनेस में कितने पैसे लगेंगे आप किस जगह पर ये बिजनेस करेंगे आपको किन किन चीजों की आवश्यक्ता होगी और आपको अपनी शॉप में कितने लोगों का काम पर रखना है ये सब कुछ आपको एक जगह पर लिखके इसकी सही से योजना तैयार करनी है अब कैसे किया जाता है कार धूने का काम तो कार धूने का काम दो प्रकार से होता है पहला लेबर के दौरा और दूसरा मशीन के दौरा कार वाशिंग के बिजनस में लोग अपनी दुकानों पर मशीने तो रखते ही हैं साथ ही कुछ लेबर को भी रखते हैं जो मशीनों के द्वारा उन गाडियों को धोकर अच्छे से साफ कर सकते हैं अब कहा कहा कर सकते हैं कार वाशिंग बिजनस तो car washing business आप कहीं भी कर सकते हैं गाउं, शहर, सड़क, highway इत्यादी लेकिन गाउं की अपेक्षा ये business शहर भी जाना चलता है क्योंकि वहाँ पे कारें जादा होती है लेकिन अब गाउं में भी कारें बहुत तेजी से बढ़ने लगे तो आप अगर किसी गाउं या किसी कस्बे में ये business खुलने का सोच रहे हैं तो वहाँ पर भी आप ये business श्टार्ट कर सकते हैं वहीं अगर आप highway पे ये business शुरू करते हैं तो इससे अच्छी कोई बात होई नहीं सकती क्योंकि highway से जादा गाड़ी आपको कहीं नहीं मिलेगे अब car wash business के लिए क्या-क्या संसादन जरूरी है यदि आप car wash business शुरू करने की सोच रहे हैं तो उसके लिए आपको इन संसादनों के आवशकता होगी पहली car wash करने के लिए जगह, दूसरा उसके लिए पानी, तीसरा machine, चौथा car polish, पाँचवा car washing shampoo, छटा pipe, साथवा तॉलिया, आठवा sponge अब car washing business में कितनी जगह की जरूरत पड़ेगी जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि car washing business तभी काम कर सकता है जब उसमें bike की धुलाई का काम भी किया जाए क्योंकि इंडिया में car से ज़्यादा अभी भी bike की संख्या है ऐसे में एक shop खोलने के लिए आपको कम से कम 30 by 40 work fit की जरूरत पड़ेगी क्योंकि car धोने के लिए आपको car के लिए एक foundation बनाना होगा जिसमें आप car को खड़ा करके उसे wash कर सके है वही bike रखने के लिए भी आपको एक जगह चाहिए साथ ही उपकरणों को रखने के लिए भी आपको जगह की आवशक्ता होगी पैसे मैं आपको business के लिए एक बड़ी जगह की ज़रूरत पड़ेगी अब अगला सवाल यह आता है कि ये business कौन कौन कर सकता है तो car धोना एक बहुत या आसान काम है जिसे सीखने के लिए किसी training या पढ़ाई की आवशक्ता नहीं पड़ती इसलिए इस काम को कोई भी कर सकता है कितनी लागत है car washing business में तो car washing business में कितने पैसे खर्च करना है या आपके budget पर निर्भर करता है आप चाहें तो कम से कम दाम की car washing machine खरीद कर business शुरू कर सकते हैं जो कि आपको 30,000 से 1,000,000 रुपे तक की मिलती है वहीं आपको पानी और बिजली की व्यवस्ता में एक लाख रुपे तक खर्च करने होंगे इसके अलावा छोटे मोटे उपकरण की जरूरत होगी इसके बाद आपको टोटल खर्च डेड़ से 2,000,000 तक हो जाता है इसमें आप शुरू कर सकते हैं अब अगला सवाल है कि क्या इसके लिए रिजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है तो किसी भी बिजनस को अगर आप एक बड़े पैमाने पर ले जाना चाहते हैं तो आपको कानूनी कारवाई पूरी करने ही जरूरी होती है उसी प्रकार गाडी धोने को जाने की कार वॉशिंग बिजनस भी है जिसमें आपको कुछ लाइसेंस हैं पर मीशन की जरूरत पड़ती है जैसे स्थानिय प्रादीकार से रेजिस्ट्रेशन टैक्स रेजिस्ट्रेशन इतल है अब कार वॉशिंग बिजनस में ध्यान देने वाली बातें क्या है तो पहली ये कि car washing business आपको ऐसी जगह पर खोलना चाहिए जहाँ पर अधिक से अधिक गाड़ियां आपको मिल सके accessible जगह हो जहाँ पर गाड़ियां आ सके जा सके आसानी जी वैसे ज़्यादाता लोग इसे car repairing center के आसपास ही खोलते हैं भारत में car से जादा bike की संक्या इसलिए जब भी आप car wash करने का business शुरू करें तो bike wash करने की सुविधा भी दें तभी आपको लाव हो सकता है अब आता है कितना मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो car washing business में आप कितना कमा सकते हैं यह तो आपके business की location और आपके पास आने वाले customers पर ने भड़ करते हैं अगर आप highway पर इस shop को खोलते हैं तो आपको ज़्यादा ज़्यादा customer मिल सकते हैं और किवल एक गाड़ी पर यह आप 60 से लेके 500 लोग तो तो अगर आप चाहते हैं कि business आगे बढ़े आपको सफलता प्राप्त हो तो इसको promote करना हुग इसके लिए आप online और offline दोनों तरीक से अपना सकते हैं online में आप social networking site का सहरा ले सकते हैं और उसके अलावा आप Google पर अपनी shop register करें ताक कि कोई भी अगर सर्च करता है कि car washing near me या मुझे car washing करना है तो कहां करें तो आपका नाम वहाँ पर आ जाए आज पास की जितने भी लोग सर्च करें तो आपका नाम सब से पर आना चाहिए उसके अलावा आप हर व्यक्ति से कहिए जो भी car wash करवाने आ रहा है कि आप हमें अच्छे सा अच्छे reviews दें क्योंकि जितने आपके reviews अच्छे होंगे उसी इसाब से आपकी ranking भी पर होगी और आपके और जादा से जादा customers आएंगे